तो हम बात करेंगे शुक्र और बुध अगर आपके पंचम भाव में युति कर रहे हों तो इस युति का कैसा परिणाम आप लोगों को देखने को मिल सकता है। शुक्र और बुध जब भी पंचम भाव में होंगे तो ऐसे जातक में नेचुरली कलात्मक प्रतिभा होगी, उसमें बहुत ज़्यादा सर्जन क्षमता होगी और वास्तव में जो वो जो क्षमता उनमें होगी उसकी कलात्मक अभिव्यक्ति या उसकी नॉर्मल रूप से अभिव्यक्ति काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी। तो ऐसा बोल सकते हैं कि जातक को जो भी प्रतिभा होगी, जो भी उसमें रचनात्मक अभिव्यक्ति की जो एक प्रतिभा निकल के आती है, उसको जातक दूसरों के सामने बहुत तेजी से लाएगा और उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ेगी। जातक बहुत ज़्यादा रोमांचित स्वभाव वाला हो सकता है, बहुत ज़्यादा कामुक हो सकता है, वो अपने प्रेम संबंधों का पूरा आनंद लेगा। इसके अलावा ऐसे लोग बहुत ज़्यादा धनवान हो सकते हैं, इनके जीवन में धन और रिश्तों की कभी कोई कमी नहीं होगी। रिश्तों का भी ये उतना ही आनंद लेंगे जितना ये धन का लेंगे। अब यहाँ पर जब भी ये दोनों ग्रह आते हैं तो दोनों ही अत्यंत शुभ ग्रह हैं और एक जहाँ पर वाणी और बुद्धि का ग्रह है तो दूसरा कौशल और रचनात्मकता का ग्रह है, धन का ग्रह है। तो मुख्य रूप से आपको इन सब में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी आपके जीवन में। अब ये दोनों ग्रह जब भी पंचम भाव में आ रहे हों तो जातक की मेंटल एबिलिटी काफी ज्यादा अच्छी हो सकती है और उसमें शुक्र वाले जो गुण हैं वो भी काफी तेज हो सकते हैं। ऐसा जातक ज्यादातर बिजनेस वगैरह में जाए तो ज्यादा बेहतर रहता है। ऐसा जातक में जो कौशल होता है उसको बस सिर्फ पहचानने की जरूरत है। अगर वो अपने कौशल को वास्तव में पहचान लेता है तो वो कुछ भी कर सकता है अपने जीवन में, बहुत ज्यादा ऊंचाइयों तक जा सकता है अपने जीवन में और काफी फेमस हो सकता है। देखिए, अब इन दोनों ग्रहों के पंचम में आने की वजह से आप में एक हास्य का गुण आ जाता है। हास्य रूपी संवाद या नाटक या हास्य कविता या कोई ऐसी कहानी, तो जातक बहुत अच्छा लेखक हो सकता है इन सब में। तो जातक की क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई रहेगी और जातक बहुत ज़्यादा ऐसे ऑप्शंस खोज लेगा अपने जीवन में जहां से वो पैसा बना सकता है। ऐसे जातक अभिनय में काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। ये शुक्र से रिलेटेड चीज़ों में या बुध से रिलेटेड चीज़ों में अगर बिजनेस करने को देखें तो इनका बिजनेस काफ़ी अच्छा चल सकता है। इसके अलावा ये अपने जीवन में हमेशा अपने जीवन साथी का पूरा साथ देंगे। हालांकि इनके प्रेम संबंधों की कोई कमी नहीं होती इनके जीवन में, लेकिन फिर भी यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि दोनों ही ग्रहों के आने से ये हमेशा रोमांस पसंद करते हैं, एक रोमांचित लाइफ को हमेशा ये पसंद करते हैं और एक ऐसी लाइफ को जहां पर आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आती रिश्तों में, हमेशा रिश्तों में एक एक्साइटमेंट बना रहता है रिश्तों में देखा जाए तो। तो शुक्र और बुध आपके कितने क्लोज कंजक्शन में या पंचम भाव में, ये देखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। और सबसे जरूरी बात ये कौन सी राशि में है, जिस राशि में होंगे उनके अनुसार ही इनके रिजल्ट मिलेंगे। इसके अलावा इनमें से कोई भी अगर वक्री हो गया या कंबस्ट हो गया तो फिर इनके गुणों में कमी देखने को मिलेगी, तो उसी प्रकार से फिर आपको रिजल्ट मिलेंगे। अब दोनों अगर पंचम भाव में हैं तो ऐसे जातक हमेशा बहुत ज्यादा गुणी होंगे, कलात्मक रूप से भी और अपनी एबिलिटी जो इनकी क्षमता है वास्तविक रूप से उससे भी।
तो ऐसे जातकों के पास हमेशा जीवन में कुछ करने के बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं। इनकी कलात्मक प्रतिभा की वजह से इनको बहुत ज़्यादा स्टडी अगर ये ना भी करें, शुरू में बहुत ज़्यादा पढ़ाई भी अगर ना करें तो कोई दिक्कत इनको नहीं होती विशेष रूप से, क्योंकि ऐसे जातकों के पास मल्टीपल ऑप्शंस हो सकते हैं करियर के मामले में, धन कमाने के मामले में। साथ ही इस प्रकार के जातकों में अपनी जो प्रतिभा है, खुद की जो प्रतिभा है, खुद की जो रचनात्मक कौशल है, उसके बल पर पैसा कमाने की जो संभावना ज़्यादा रहती है। अगर इस प्रकार के जातक फिल्म इंडस्ट्री में या कोई भी प्रकार के ऐसे फील्ड में जाएं जहां पर वो अपनी खुद की एक इंडिविजुअल अच्छी परफॉर्मेंस दे सकें गायन वगैरह में, तो काफ़ी अच्छा रहता है। अब ये पंचम भाव है वो आपके पूर्व पुण्यों का, पूर्व पुण्यों से संबंधित होने के कारण यहाँ पर हो सकता है आपके कुछ इस प्रकार के पूर्व पुण्य रहे होंगे जिस वजह से आपको ये दोनों शुभ ग्रह, अत्यंत शुभ ग्रह आपको पंचम भाव में देखने को मिले हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो दिक्कत आती है जातक को वो ये आती है कि उसके प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा होते हैं और जातक अपने प्रेम संबंधों को कभी भी छुपा नहीं पाता। शुक्र और बुध का पंचम भाव में मिलन, हम ये बोल सकते हैं कि जातक को मैरिड लाइफ से पहले भी और मैरिड लाइफ से बाद भी ये काफ़ी ज़्यादा रोमांचित करेगा और मल्टीपल रिलेशंस की तरफ ले जाने के लिए प्रेरित करेगा। जातक कभी भी अपने पार्टनर से संतुष्ट नहीं होता या कुछ वो एक्स्ट्रा चाहता है रिश्तों के अंदर, इस वजह से यहाँ पर कभी-कभी आपको परेशानी आ जाएगी और मैरिड लाइफ का जो आपका पार्टनर है उसको आप नाखुश कर लेंगे इस वजह से। इस वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ जाती है, आपका जीवन साथी के साथ मतभेद होना या उनके साथ कुछ लड़ाई झगड़ा होने के चांसेस हैं। बट एक बात तय है, अगर पुरुषों के चार्ट में ये कंजक्शन बन रहा हो तो उनकी वाइफ उनका पूरा साथ देने वाली होगी और वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो सकती है बुध से रिलेटेड कार्यों में, यानी गणना में, या वो उसके पास बहुत ज़्यादा अच्छी मेंटल एबिलिटी हो सकती है, बहुत अच्छी कैलकुलेशन पावर उसकी हो सकती है, मेमोरी बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती है, उसकी जो लेखन क्षमता है वो काफ़ी अच्छी हो सकती है। फिर हम जहाँ पर बुध की बात करें तो बुध आपके लिए भी इन प्रकार के गुणों को एक्टिव करेगा। तो ऐसे में ये सब गुण आपको मिलने ही वाले हैं इस युति की वजह से। लेकिन देखिए ये दोनों अत्यंत शुभ ग्रह हैं और अत्यंत शुभ ग्रह होने की वजह से यहाँ पर आपको इनके तरफ से जो रिजल्ट मिलेंगे या जो गुण आपको दिए जाएंगे वो काफ़ी अच्छे होंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इन गुणों का उपयोग करके अपनी लाइफ को बेहतर बना सकते हो। इन दोनों ही प्लेनेट के पंचम भाव में आ जाने की वजह से अगर आपका पंचमेश बहुत स्ट्रॉन्ग स्थिति में चार्ट में बैठ जाए तो फिर निश्चित ही आपको बहुत ज़्यादा ऑप्शंस मिल जाते हैं, पैसे की कभी कोई कमी नहीं आती, आप बहुत ज़्यादा धनवान हो सकते हैं, काफ़ी उदार स्वभाव वाले हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा मित्रवत हो सकते हैं, दूसरों के साथ अच्छा आचरण करने से लोग आपके साथ बहुत ज़्यादा जल्दी कनेक्ट होंगे। तो इस वजह से आपकी लोगों से कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी हो सकती है, आपसे लोग हमेशा मिलना चाहेंगे, आपका जो बात करने का तरीका वो काफ़ी ज़्यादा शालीन हो सकता है।
इस प्रकार के जातक लेकिन रिश्तों को बहुत अहमियत देंगे हमेशा, और इसी वजह से लोग इनके साथ ज़्यादा कनेक्ट होना चाहते हैं, ज़्यादा इनके साथ रहना चाहते हैं। अब ये जो स्थिति है आप ये देख लें कि बुध और शुक्र कौन-कौन से भावों के स्वामी हैं। अगर इनमें से कोई भी छः आठ बारह का स्वामी हुआ तो कुछ हद तक आपको उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं रिजल्ट्स में, या कुछ ऐसे रिजल्ट मिल सकते हैं जहां पर आप संतुष्ट नहीं है अपनी लाइफ से। लेकिन ये दोनों ही आपके लिए काफ़ी बेटर रिजल्ट लेकर आएंगे अगर ये छः आठ बारह के स्वामी नहीं हैं। साथ ही आप संतान के साथ भी बहुत अच्छे रिश्तों का आनंद लेंगे और ये स्थिति में आपको माता से धन लाभ मिलने की संभावना है, क्योंकि माता के लिए ये उनका सेकंड हाउस हो जाता है और आपकी माता भी काफ़ी क्रिएटिव हो सकती हैं, आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने वाली हो सकती हैं। फिर ये दोनों ग्रहों के आने से आपको कन्या संतान प्राप्त होने के ज़्यादा अच्छे चांसेज हैं और आपकी जो संतान होगी वो भी काफ़ी ज़्यादा गुणी होगी, बहुत ज़्यादा रचनात्मक कौशल वाली होगी, बहुत ज़्यादा सर्जन क्षमता वाली होगी। तो ऐसे जातकों का जो कार्य क्षेत्र की तरफ रुझान है हम बोल सकते हैं मल्टीपल हो सकता है, इनके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस अपने करियर को लेकर हो सकते हैं। ऐसे जातक अगर बिजनेस करें या जॉब करें दोनों ही में वो काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। लेकिन इस प्रकार के जातकों में एक नेचुरल टैलेंट हम बोल सकते हैं बुध और शुक्र से रिलेटेड होता है। तो आपको बुध और शुक्र से रिलेटेड करियर को चुनने में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, आपको करियर में प्रोग्रेस करने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम बात करें अगर शुक्र के द्वारा दी जाने वाली चीज़ों की, तो शुक्र यहाँ पर आपको ज़्यादा रचनात्मक बनाएगा बुध की तुलना में, क्योंकि शुक्र के पास ही वो वास्तव में रचनात्मकता है। बुध सिर्फ आपको उसका बेहतर उपयोग करने के लिए प्रेरित करेगा, क्योंकि बुध है वो आपकी मेंटल एबिलिटी है, आपकी मेंटल क्षमता है, आप किस तरह से एनालिसिस करते हैं, किस तरह से किसी किसी विषय के बारे में सोचते हैं और किस तरह से आप निर्णय लेते हैं। लेकिन शुक्र वाली चीज़ों का उपयोग आप बहुत बेहतर कर सकते हैं बुध के साथ होने की वजह से। अब आपको ये पता लग जाएगा कि वास्तव में आप क्या कुछ कर सकते हैं, आपको कितनी पहचान मिल सकती है, आपकी एबिलिटी कितनी है, आप कितना ज़्यादा अपने आप में इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। तो ये जो कंजक्शन आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रेरित करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको मोटिवेट भी करेगा। लेकिन ऐसे में जातक का स्वभाव काफ़ी अच्छा हो जाता है, वो हमेशा हर रिश्ते को प्राथमिकता देता है, हर रिश्ते को अपने जीवन में अहमियत देता है। तो आपके लिए कभी-कभी रिश्ते चुनौतियां भी बन जाएंगे। लेकिन अब ये जो स्थिति है इस वजह से हो सकता है किसी एक रिश्ते को आप ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं लेकिन किसी दूसरे रिश्ते को उतनी ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं दे पाते हैं, ये एक दिक्कत आप लोगों को आ सकती है। अब ये दोनों ही ग्रह आपके लाभ स्थान को देखेंगे। लाभ स्थान को देखने की वजह से आप अपने मनी मैनेजमेंट के मामले में काफ़ी अच्छे होंगे, धन कमाने के बहुत सारे सोर्सेज आपके पास हो सकते हैं, इवन आपकी कलात्मक प्रतिभा की वजह से भी आप बहुत ज़्यादा पैसा बना सकते हो। साथ ही साथ आपको शेयर मार्केट, जुआ, लॉटरी, सट्टा, इन सब से भी बहुत ज़्यादा फायदा होने के चांसेस हैं। और धन को लेकर आपका एक विशेष रुझान रहेगा, धन को लेकर एक बहुत ही अलग स्थिति आपकी लाइफ में देखने को मिलेगी और आपके हाथ में हमेशा पैसा आता रहेगा, धन हमेशा आता रहेगा। अगर आपने कोई बिजनेस भी किया तो बिजनेस से भी आपको अच्छी इनकम होती रहेगी।
साथ ही आपका नेटवर्क बहुत ज़्यादा बड़ा होगा, आपका साथ देने वाले लोग, आपको सपोर्ट करने वाले लोग बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। तो ये कंजक्शन बहुत ही बेहतर होगा पंचम भाव में अगर ये दोनों स्थित हैं तो इस प्रकार के रिजल्ट्स आने वाले हैं। अब आपको ये रिजल्ट मिले हैं या नहीं, ये आप मेरे को ज़रूर बता सकते हो वीडियो के कमेंट बॉक्स में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।